हेलो गाइस, आज हम पढ़ेंगे हमारी पृथ्वी के बारे में कि हमारी पृथ्वी है वो कैसे बदल रही है। पहले कल हमने देखा था कि परसों हमने देखा था हमारी पृथ्वी के अंदर जो आंतरिक जो चीज़ें हैं, पृथ्वी हमारे अं, अंदर से कैसी बनी हुई है, किन चीज़ों से बनी हुई है, क्रोड, मेंटल और भूपर्पटी के बारे में, तो परतों के बारे में हमने पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे हमारी बदलती पृथ्वी, पृथ्वी कैसे बदल रही है और किस किस तरीके से हमारी पृथ्वी के ऊपर बदलाव आ रहे हैं, वो सारे आज हम इस वीडियो में देखेंगे। और रीट के पॉइंट ऑफ व्यू से सी टेट और एस टेट और जो भी मतलब जनरल कोई भी एग्जाम होता है उसमें जो स्टैटिक जी के जहाँ से भी आती है वो इन एन सी ई आर टी की बुक से आती है, तो इसलिए प्लीज़ आप इसको ध्यान से पढ़ना। और ज्योग्राफी आपकी पूरी की पूरी है वो एन सी ई आर टी से कवर हो जाएगी, आपको अलग से बुक उठाने की ज़रूरत नहीं है। तो स्थलमंडल अनेक प्लेटों में विभाजित है। स्थलमंडल की बात हमने की थी, स्थलमंडल, जलमंडल और वायुमंडल। वायु का आवरण वायुमंडल, जल जहाँ पे है, महासागर हो गए जैसे समुंदर हो गए, वो सब क्या है जलमंडल में आता है। और जहाँ पे हम रहते हैं, कृषि करते हैं, मैदान, पठारी भूमि या जैसी भी भूमि है जिस पे हम रहते हैं, रहने योग्य जो चीज़ें हैं वो स्थलमंडल। अनेक प्लेटों में विभाजित है हमारा स्थलमंडल, जिसे स्थलमंडलीय प्लेट कहते हैं। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि ये प्लेट हमेशा धीमी गति से चारों तरफ घूमती रहती है और ये प्लेटें आपस में गति करती हैं। प्रत्येक वर्ष केवल कुछ मिलीमीटर के लगभग पृथ्वी के अंदर पिघले हुए मैग्मा में होने वाली गति के कारण ऐसा होता है। पृथ्वी के अंदर पिघला हुआ मैग्मा एक वृत्तीय रूप में घूमता रहता है। कल हमने बात की थी जैसे ज्वालामुखी के बारे में थोड़ा सा मैंने बताया था आपको, जब चट्टानें और शैल के बारे में पढ़ाया था कि जो लावा होता है वो अंदर से बाहर आके जब ठोस रूप ले लेता है तो वो आग्नेय शैल बन जाती है। उसके बाद जब अंदर ही वो ठंडा हो जाता है पृथ्वी की सतह के ऊपर आने से पूरा, तो वो अंतर्भेदी और बाहर आकर के ठंडा होता है तो वो बहिर्भेदी चट्टान के रूप में जाना जाता है। तो इस तरीके से स्थलमंडल है वो कई प्लेटों में विभाजित है, जिसे स्थलमंडलीय प्लेट कहते हैं। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि प्लेट हमेशा धीमी गति से चारों तरफ घूमती है और प्रत्येक वर्ष केवल कुछ मिलीमीटर के लगभग ही घूम घूम पाती है। पृथ्वी के अंदर पिघले हुए मैग्मा में होने वाली गति, जो पृथ्वी के अंदर जो मैग्मा है पिघला हुआ, उसकी जो गति है उसकी वजह से ऐसा होता है कि धीमी गति से क्यों घूम पाती है वो प्लेटें, तो उस मैग्मा की गति की वजह से ही धीरे घूम पाती है। पृथ्वी के अंदर पिघला हुआ मैग्मा एक वृत्तीय रूप में घूमता है, जैसे ऐसे गोलाकार रूप में घूमता रहता है, जैसा कि क्रियाकलाप में दिखाया गया है। तो प्लेट की इस गति के कारण पृथ्वी की सतह पर परिवर्तन होता है और प्लेट की जो अंदर की जो गति है वो वो जो ऊपर की सतह है, पृथ्वी के ऊपर की सतह पे जो परिवर्तन है वो उस अंदर वाली सतह के कारण ही होता है। अगर वो धीरे घूम रही है तो ऊपर वाली प्लेटें, स्थलमंडलीय प्लेटें, वो धीमे घूमेगी। अगर वो तेज़ गति से घूम रहा है तो वो तेज़ घूमेगी। पृथ्वी की गति को उन बलों के आधार पर विभाजित किया गया है जिनके कारण ये गतियाँ उत्पन्न होती है। जो बल पृथ्वी के आंतरिक भाग में घटित होते हैं उसे अंतर्जनित या एंडोजेनिक फोर्स कहते हैं। जो पृथ्वी के अंदर के हिस्से में घटित होते हैं आंतरिक भाग में, जैसे मेंटल क्रोड वगैरह में, तो एंडोजेनिक फोर्स कहते हैं। और जो बल पृथ्वी के सतह पे उत्पन्न होते हैं उसे एक्सो, एक्सो मतलब बाहर की तरफ, जैसे हम एक्जिल, एग्जिट वगैरह वर्ड सुनते हैं तो उसी से बना हुआ है ये एक्सोजेनिक।
जो जो बल पृथ्वी की सतह पे उत्पन्न होते हैं उसे बहिर्जनिक मतलब बाहर की साइड, जो अंदर उत्पन्न होते हैं उसको अंतर्जनित। अंतर्जनित बहिर्जनित से आपको पता चल जाएगा, लेकिन एंडोजेनिक आपको याद रखना है और एक्सोजेनिक। एंडो मतलब अंदर और एक्सो मतलब बाहर। तो अंतर्जनित बल है वो कभी आकस्मिक गति उत्पन्न करते हैं तो कभी धीमी गति, कभी एकदम तेज हो जाते हैं अंदर वाले और कभी धीमे। भूकंप और ज्वालामुखी जैसी आकस्मिक गति के कारण पृथ्वी की सतह पर अत्यधिक हानि होती है। तो ये हमारे पृथ्वी के अंदर होते हैं भूकंप और ज्वालामुखी, तो इनकी गति की जो तेज हो जाती है एकदम से, तो वो उस पृथ्वी की सतह के ऊपर बहुत ज़्यादा हानि हो जाती है। तो पृथ्वी की गतियाँ, ये दो प्रकार के बल बताएँ, अंतर्जनिक और बहिर्जनिक। एक पृथ्वी के अंदर बल लगता है, एक बाहर लगता है। फिर अंतर्जनित बल से आकस्मिक बल और पटल विरूपण बल, और बहिर्जनित से क्या होता है, अपरदन और निक्षेपण होता है। जैसे निक्षेपण क्या होता है, नदियाँ, बहता हुआ जल है, वायु है, समुद्री तरंग है, हिमनद, जो हमें बाहर दिखाई देती है। और जो पृथ्वी के अंदर बल लग के होता है आकस्मिक, जैसे भूकंप आकस्मिक आते हैं, अचानक से आ जाते हैं, ज्वालामुखी अचानक से आ जाती है, या भूस्खलन है वो अचानक से हो जाता है। और पटल विरूपण क्या होता है, पर्वत निर्माणकारी, जैसे पर्वतों का निर्माण करने के लिए जो बल लगा होता है उसको पटल विरूपण बल कहते हैं। तो ये क्या होता है, स्थलमंडलीय प्लेट क्या होता है, भूपर्पट्टी में हमने देखा था कल, पिछले लेसन में हमने देखा था कि भूपर्पट्टी जो करीबन एक ही उसमें परसेंट में पाई जाती है, क्योंकि 84% मेंटल होती है और 15% करोड़ और 1% परपट्टी का पार्ट होता है। तो उसमें बड़ी और कुछ छोटी कठोर आसमान आकार की, असमान आकार की प्लेटें होती हैं जिन पे महाद्वीप और महासागर की सतहें टिकी हुई है, तो उसको बोलते हैं स्थलमंडलीय प्लेट। उसके बाद आगे हम बात करते हैं, ये देखो ज्वालामुखी। ज्वालामुखी का क्वेश्चन अभी अभी पिछले दिनों आया था रीट के अंदर ही, और रीट का पूरा पेपर यहाँ से उठाया गया था। और जिन बच्चों ने रीट एनसीईआरटी नहीं पढ़ा उनको बहुत टेंशन हुई बाद में जाकर के, अगर एनसीईआरटी पढ़ लिया होता तो सबका क्लियर हो जाता। इस प्रकार स्थलीय स्थलमंडलीय प्लेटों की गति करने पर पृथ्वी की सतह पर कंपन होता है। जो स्थलमंडल की जो प्लेटें आपस में गति करती है तो पृथ्वी की सतह के ऊपर भी कंपन होता है, क्योंकि वो प्लेटें अंदर गति करती है और पृथ्वी की सतह फिर ऊपर से हिलने लग जाती है। ये कंपन पृथ्वी के चारों ओर गति कर सकता है, इस कंपन को भूकंप कहते हैं, भूकंप कहते हैं। और भूपर्पटी के नीचे वह स्थान जहां कंपन आरंभ होता है, मतलब ऊपर वाली प्लेट के जस्ट नीचे वाला जो स्थान है जहां पे कंपन आरंभ हुआ है उसको बोलते हैं उद्गम क्षेत्र, या उसका भूकंप का मूल हम कह सकते हैं, जहां से ये स्टार्ट हुआ है, मतलब भूकंप की जो तरंगे हैं वो स्टार्ट हुई है। उद्गम केंद्र के भूसतह पर उसके निकटतम स्थान को अधिकेंद्र कहते हैं, और सबसे ज़्यादा जब वो जाकर के तबाही मचाता है तो उसको अधिकेंद्र कहते हैं। अधिकेंद्र से कंपन है वो बाहर की ओर तरंगों के रूप में गमन करता है, और अधिकेंद्र से फिर वो बाहर की साइड निकलना शुरू हो जाता है। एक कम जहाँ से भूपर्पटी के नीचे जो स्थान जहाँ पे कंपन शुरू हुआ है उसको उद्गम क्षेत्र, और जहाँ पे जाकर सबसे ज़्यादा तबाही मचाने का काम करता है तो अधिकेंद्र, और अधिकेंद्र से कंपन है वो बाहर की तरंगों के रूप में गमन करता है, मतलब गति करता है। तो अधिकेंद्र के निकटतम भाग में सर्वाधिक हानि होती है एवं अधिकेंद्र से दूरी पड़ने के साथ भूकंप भूकंप की तीव्रता है वो धीरे धीरे कम होती जाती है।
तो ये है, देखो एक प्रकार से कैसा है, एक बर्तन लो, मान लो उसे जल से भरकर ढक्कन से बंद कर दो और गर्म जल करने के लिए रख दो, उसको गर्म करने के लिए रख दो। अब उसमें कुछ मटर और चम्मच और मोती ढक्कन के ऊपर रख दो। आप देखते हैं कि जैसे ही जल में उबाल आएगा ढक्कन भी हिलने लगता है। आपने देखा होगा पानी बॉयल करते हैं तो रूटीन की चीज़ें हैं, जो वस्तुएँ आपने ढक्कन के ऊपर रखे उसमें भी कंपन होना, मतलब वो भी हिलने लग जाती है। जैसे ही पानी बॉयल होगा वो ऊपर बॉयल होके जब बबल्स बन के ऊपर उठेंगे तो वो ढक्कन को भी हिलाने लग जाते हैं। तो दाने नीचे रह जाते हैं और चम्मच के कंपन से ध्वनि उत्पन्न होती है और इसे इसी भांति जब भूकंप आते हैं तो पृथ्वी के अंदर कंपन होना लग जाता है। तो ये देखो भूपर्पटी और ये मेंटल, और इसके अंदर देखो मैग्मा ठोस रूप में होता है और बाद में जब ये लावा निकलता है यहाँ से इसका निकास और फिर ये क्रेटर, और जब ये बाहर बन के गैस और राख के रूप में आता है तो ये ऐसे दिखता है। उसके बाद में आता है भूकंपीय तरंगे कितने प्रकार की होती है। भूकंप की तरंगे पी तरंगे, एस तरंगे और एल तरंगे तीन होती हैं। तो सबसे ज़्यादा खतरनाक है वो एल तरंगे होती हैं, वो धरती के ऊपर आ जाती हैं और ये अंदर ही रह जाती हैं थोड़ी थोड़ी। तो उद्गम क्षेत्र ये होता है जहाँ भूकंप उत्पन्न होता है। मैंने उद्गम केंद्र बताया और एक अधिगम केंद्र बताया, अभी केंद्र बताया मैंने। तो ये स्थान है जहाँ भूकंप उत्पन्न हुआ है, भूकंपी ऊर्जा का उद्गम केंद्र कहलाता है। यहाँ से भूकंप उत्पन्न होएगा और उसके बाद में जो अधि केंद्र है वहाँ जाकर के ये तबाही मचाने का काम करेगा। अधि केंद्र ये है, देखो ऊपर की साइड दे रखा है, ये अधि केंद्र है और ये भूकंप उत्पन्न यहाँ हुआ है, यहाँ जाकर के, और इससे जो ये इससे फिर तरंगे बाहर की साइड जाती है और जितना इसके नज़दीक का एरिया होता है वहाँ तबाही ज़्यादा मचाता है और जैसे जैसे थोड़ा सा दूरी होती जाती है तबाही कम हो जाती है, थोड़ा सा तीव्रता उसकी कम हो जाती है। तो पी और एस और एल तीन तरंगे होती हैं ये। और उसके बाद में यद्यपि भूकंप की भविष्यवाणी संभव नहीं है, भूकंप की भविष्यवाणी नहीं, क्योंकि ऊपर हमने देखा था कि आकस्मिक घटनाएँ होती है, भूकंप हो गया, ज्वालामुखी हो गया या एक और घटना जैसे भूस्खलन हो गया, लेकिन हम पहले से तैयार अगर हों तो इसके प्रभाव को निश्चित रूप से हम कम कर सकते हैं। स्थानीय लोग कुछ सामान्य तरीकों से भूकंप की संभावना का अनुमान लगाते हैं। जैसे पुराने टाइम में भी लोग इन चीज़ों से थोड़े से परिचित थे, मतलब उनका एक देसी तरीका होता है, जैसे जानवरों की व्यवहार का अध्ययन, जानवर अलग तरीके से व्यवहार करने लग जाएँगे, तालाब में मछलियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा उत्तेजित हो जाएगी, सांप है वो धरती पे आने शुरू हो जाएँगे, तो वो जब अंदर गर्जना और कंपन होगी तो वो बाहर निकलने शुरू हो जाते हैं, तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं स्थानीय लोग। उसके बाद है सबसे इम्पोर्टेंट ये भुज में भूकंप के झटके आए, जैसे 2001 में रिएक्टर स्केल पे 6.9 की तीव्रता वाला भीषण भूकंप आया था, मतलब हाई से ऊपर ऊपर वाला बहुत तबाही मचाने वाला होता है। और शहर में उसके बाद में जैसे ये भुज में निराशाजनक राहत, ये मतलब उसके अखबार की एक कटिंग है और इसकी वजह से देखो कितना विनाश हुआ था। उसके बाद है, क्या आप जानते हैं भूकंप का मापन एक यंत्र से किया जाता है।
भूकंप को मतलब कितना तीव्र आया है, कैसे आया है, तो एक जिसे भूकंप लेखी कहते हैं। और भूकंप की जो तीव्रता है, एक तो भूकंप का मापन कह सकते हैं हम, एक उसकी तीव्रता कितनी, भूकंप तो आया ही आया है उसको तो हम माप सकते हैं भूकंप लेखी से, लेकिन भूकंप का किस लेवल की तीव्रता थी उसके अंदर, जीरो पाँच थी, छः थी, या पाँच से ऊपर थी, या साढ़े पाँच का था, मतलब इनका जो पॉइंट जो नापते हैं वो किस पे मापते हैं, रिएक्टर स्केल के ऊपर मापते हैं। तो जिस भूकंप की तीव्रता टू पॉइंट जीरो अथवा उससे कम है तो उसका प्रभाव ना के बराबर होता है, कोई खास फर्क नहीं पड़ता। जिस भूकंप की तीव्रता 5.0 होती है वह वस्तुओं के गिरने की, वस्तुएँ गिरने लग जाती है आपस में, और जिसकी तीव्रता 6.0 या उससे अधिक होती है तो वो बहुत शक्तिशाली, और जिसकी तीव्रता 7.0 होती है तो वह तो बहुत ही शक्तिशाली होता है, उससे तो आपकी इमारतें वगैरह गिर जाती है। और ये देखो वो होता है भूकंप लेखी। तो भूकंप मापने का अगर आप पूछा जाए यंत्र तो भूकंप लेखी होता है, अगर भूकंप की तीव्रता मापने का अगर आपसे पूछा जाए तो वो रिएक्टर स्केल होता है। तो भूकंप के दौरान हमें कैसे करना चाहिए, सुरक्षित स्थान जैसे रसोई का काउंटर है या मेज है उसके नीचे, या दीवार के अंदरूनी जो कोने होते हैं उसमें, और दूर किन चीज़ों से, आग वाले स्थान से हमें दूर रहना चाहिए, चिमनी के आसपास नहीं रहना चाहिए, टूटने वाली खिड़कियां, दर्पण, शीशा वगैरह जो फ्रेम है तो उनसे हमें दूर रहना चाहिए। रसोई के काउंटर या मेज के नीचे हमें चले जाना चाहिए, जैसे ताकि ऊपर से कोई चीज़ गिरे तो हम उसके नीचे घुस जाएँ तो हमें थोड़ी चोट कम लगे। और दीवार का अंदरूनी जो कोना होता है, और पहले से तैयार है अपने दोस्तों और पारिवारिक सदस्यों के बीच में जागरूकता, मतलब उनको जानकारी देते रहें और इस आपदा का सामना विश्वास से करें, उनको तैयार करें पहले से भी हम किस तरीके से बच सकते हैं अगर भूकंप आ जाता है तो। उसके बाद में मुख्य स्थलाकृतियाँ, अपक्षय और अपरदन नामक दो, ये तो थी हमारी अचानक आने वाली चीज़ें। अब बात आती है हमारी जो बहिर्जनिक जो आ, मतलब हमने देखा था अभी फोर्स जो होता है, ये तो पृथ्वी की आंतरिक वाली थी, अंतर्जनिक वाली, एंडो एंडोमॉर्फिक वाली थी, और ये एक्जो एक्सोजेनिक वाली है। तो अपक्षय और अपरदन नामक दो प्रक्रमों द्वारा दृश्य भूमि लगातार विघटित होती जा रही है। पृथ्वी के स्तर पर शैलों के टूटने से अपक्षय की क्रिया होती है, जो शैल टूटती फूटती रहती है। भूदृश्य पर जल, पवन और हिम मतलब बर्फ जैसे विभिन्न घटकों के द्वारा होने वाले अक्षय को अपरदन कहते हैं। वायु, जल और अपरदित पदार्थ को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं और फलस्वरूप एक स्थान पर निक्षेपित भी करते हैं। अपरदन एवं निक्षेपण का ये प्रक्रम धरती धरती के धरातल पर विभिन्न स्थलाकृतियों का निर्माण करते हैं। उसके बाद में आता है नदी के कार्य। नदी क्या करती है? तो नदी से जल, नदी के जल से दृश्य भूमि का अपरदन होता है। जब नदी किसी खड़े ढाल पर, ढाल वाले स्थान से अधिक कठोर शैल या खड़े ढाल वाली घाटी में गिरती है तो ये जलप्रपात बना देती है। ये देखो, ये जलप्रपात है जो कठोर वाले हिस्से से, मतलब किसी पहाड़ी हिस्से से बिल्कुल कठोर पे गिरती है तो ये जलप्रपात बना देती है। ढाल वाली घाटी में जब गिरती है, ये नियाग्रा जलप्रपात आपने पढ़ा होगा, ये भी नियाग्रा। विश्व में हजारों छोटे छोटे जलप्रपात है। सबसे ऊंचा जलप्रपात दक्षिणी अमेरिका के वेनेजुएला का एंजल जलप्रपात है, ये बहुत बार पेपर में आता है। अन्य जलप्रपात है वो उत्तरी अमेरिका में कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका की सीमा पर स्थित नियाग्रा जलप्रपात है। वेनेजुएला का एंजल और ये है कनाडा और अमेरिका की संयुक्त सीमा के ऊपर है नियाग्रा जलप्रपात। और अफ्रीका में जाम्बिया और जिम्बाब्वे की सीमा पर विक्टोरिया है।
तो ये भी पूछ लिया जाता है कई बार। जब नदी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है तो वो एक मोड़दार मार्ग पर ऐसे ऐसे करके, मतलब ऐसे ऐसे करके बहने लग जाती है, ऐसे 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 करके, कभी इधर इधर, कभी जैसे जैसे उसका मतलब पानी का ढलान जाएगा, जैसे जैसे जगह मिलेगी उसको वैसे वैसे बहती है। तो नदी के इन्हीं बड़े मोड़ों को हम क्या कहते हैं, इनको विसर्प बोलते हैं। जो मोड़ से बनते हैं इनको विसर्प बोलते हैं। इसके बाद विसर्पों के किनारों पे लग, लगातार अपरदन और निक्षेपण शुरू हो जाता है। विसर्प लूप के सिरे निकट आ जाते हैं और समय के साथ विसर्प लूप नदी से कट जाते हैं और एक अलग झील बना लेते हैं। मतलब कहीं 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 पानी इकट्ठा होना शुरू हो जाता है, जिसे चाप झील भी हम कहते हैं। कभी कभी नदी अपने तटों से बाहर बहने लगती है, मतलब अपने किनारों से अलग जा करके बहने लग जाती है, तो निकटवर्ती क्षेत्रों में बाढ़ आ जाती है और बाढ़ के कारण नदी के तटों पर निकटवर्ती क्षेत्रों में महीन मिट्टी, छोटी छोटी पतली पतली मिट्टी के कण और अन्य पदार्थों का निक्षेपण करती है। तो ऐसी मिट्टी और पदार्थों को अवसाद कहते हैं, जो अपने साथ वो बहाकर लेके आती है। इससे समतल उपजाऊ बाढ़कृत मैदान का निर्माण हो जाता है और नदी के जो उत्थित जो तट होते हैं उनको तटबंध कहते हैं। समुद्र तक पहुंचते पहुंचते नदी का जो प्रवाह है वो धीमा हो जाता है और नदी अनेक धाराओं में विभाजित हो जाती है। ये देखो तटबंध, विसर्प, ये मोड़, और उसके बाद में ये जब छोटे छोटे कहीं कहीं जाके गड्ढे बन जाते हैं और फिर पानी बन जाता है। ये चाप झील, चाप की आकृति जैसा है और ये तटबंध बना देती है यहाँ पे, और धीरे धीरे जा करके इसकी गति धीमी होती जाती है और समुद्र में जाके गिर जाती है, जिनको वितरिका कहते हैं। ये वितरिकाएँ होती है, समुद्र में जाके अलग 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 रेखाओं में जाती है। यहाँ नदी इतनी धीमी हो जाती है कि ये अपने साथ लाए मलबे का निक्षेपण करने लगती है और प्रत्येक वितरिका अपने मुहाने का निर्माण, मुहाने मतलब जहाँ पे बिल्कुल उसका किनारा होता है उसको बोलते हैं, जहाँ पे सभी मुहाने के अवसादों के संग्रह से डेल्टा का निर्माण होता है। और समुद्री तरंग के फिर क्या कार्य है, जो समुद्र में जो लहरें उठती है, समुद्री तरंग के अपरदन और निक्षेपण से तटीय स्थलाकृतियां बनती हैं। समुद्री तरंगें लगातार शैलों से टकराती है, जिससे दरार विकसित हो जाती है। जब शैलों से टकराएगी तो उसमें दरार आएगी। समय के साथ ये बड़ी और चौड़ी हो जाती है, इनको समुद्री गुफा बोलते हैं। ये देखो ऐसे, ये चित्र के अंदर दिखाया गया समुद्री गुफा, तो इसके अंदर दरार आती रहती है, तो ये गुफाएं चौड़ी होती है। इन गुफाओं के बड़े होते जाने पर केवल छत ही बचती है, इसे तटीय मेहराब कहते हैं। जब ये गुफाएं बड़ी हो जाती हैं तो ये धीरे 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 करके इसका आकार है, जैसे जैसे ये वाली है, ये धीरे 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 अगर ये बढ़ती जाएगी तो ये ऐसे हो जाएगी, तो ऊपर बस सिर्फ छत रह जाती है, तो इसको क्या बोलते हैं, तटीय मेहराब बोलते हैं इसको। लगातार अपरदन छत को भी तोड़ देता है और केवल दीवारें बच जाती है, और दीवार जैसी इन आकृतियों को फिर हम क्या बोलते हैं, स्टैक बोलते हैं। समुद्री जल के ऊपर लगभग ऊर्ध्वाधर खड़े हुए ऊंचे शैलीय तटों को समुद्र भृगु कहते हैं। समुद्री किनारे तरंगे हैं वो किनारों पर अवसाद जमा करके समुद्री पुलिन का निर्माण करती है। ये होते हैं हिमनद, बर्फ की नदियाँ। हिमनद और हिमानी है वो बर्फ़ की नदियाँ होती है। ये पृथ्वी की जो बाह्य जो हमने क्या देता है एक्सोजेनिक जो फोर्स लगते हैं ना, पृथ्वी के ऊपर जो घटनाएं घटती है जो हमें दिखती हैं, उन सब की बातें यहाँ पे हो रही है। जैसे हिमनद आया था, ऊपर समुद्री और नदियों का जिक्र आया था, और आंतरिक चीज़ें तो वो थी भूकंप, ज्वालामुखी वगैरह, लेकिन ये बाहर की चीज़ें हैं, पृथ्वी के ऊपर जो चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। हिमनद अपने नीचे की कठोर चट्टानों से गुलाशमी मिट्टी और पत्थरों को अपरदित कर देती है और गुलाशमी मिट्टी और पत्थरों से भूदृश्य का अपरदन करती है।
पर्वतीय क्षेत्र में बर्फ पिघलने से उन जलों में, गर्तों में, गर्त मतलब गड्ढों में जल भर जाता है और वे सुंदर झील बन जाते हैं। और हिमनद के द्वारा लाए गए जो पदार्थ हैं, जैसे छोटे बड़े शैल हैं, रेत हैं, तलछट है, ये मिट्टी को निक्षेप कर देते हैं। और ये निक्षेप क्या करते हैं, फिर हिमनद हिम, हिमनद हिमोड का निर्माण कर देते हैं, मतलब बर्फ के ये मैदान से बना देते हैं, तो इनको बोलते हैं हिमनद हिमोड, मतलब बर्फ की घाटियाँ टाइप से। क्या आपने कभी रेगिस्तान देखा है? बालू टिब्बे के कुछ चित्र एकत्रित करने का प्रयास कीजिए। ये रेगिस्तान है, रेगिस्तान में पवन अपरदन और निक्षेपण का प्रमुख कारक, मतलब हवा चलती है तो मिट्टी कटफट जाती है तो उसको अपरदन बोल देते हैं। रेगिस्तान में आप छत्रक शैल के आकार के शैल देख सकते हैं, जिसमें सामान्य छत्रक शैल कहते हैं। पवन शैल के ऊपरी भाग की अपेक्षा निचले भाग को आसानी से काटती है, मतलब ऊपरी भाग को वो कम काटेगी, नीचे के भाग में हवा ज़्यादा तो उसको काटेगी। इसलिए ऐसे शैल के कारण आधार है वो तो संकीर्ण बिल्कुल ऐसे पतला सा हो जाता है और शीर्ष है वो चौड़े रह जाते हैं, बड़े हो जाते हैं। पवन चलने पर यह अपने साथ रेत को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंच जाती है। जब पवन का बहाव रुकता है तो रेत गिरकर छोटी पहाड़ी बना देती है और इसको बालू टिब्बा कहते हैं, जिसको टीला या राजस्थान में इनको धोरे बोल देते हैं या धरियन बोल देते हैं स्थानीय भाषा में। जब बालूकण महीन और हल्के होते हैं तो वायु उनको उठाकर अधिक दूर ले जाती है। जब भी बालूकण विस्तृत क्षेत्र में निक्षेपित हो जाते हैं तो ये लोइस कहते हैं इन्हें, और चीन में विशाल है वो लोइस पाए जाते हैं। प्लेटें क्यों घूमती हैं वो आपने ऊपर पढ़ा था। बहिर्जनक और अंतर्जनिक बल क्या है ये भी आपने पढ़ लिया। अपरदन क्या है ये भी आपने पढ़ लिया। बाढ़कृत मैदान का निर्माण कैसे होता है, बालू टिब्बे क्या होते हैं, समुद्री पुलिन, चाप झील, ये सब चीज़ें आपने पढ़ ली है। इनमें से कौन सी समुद्री तरंग की विशेषता नहीं है? समुद्री गुफा भी बना देती है वो, और जैसे तटीय मेहराब बना देती है, और शैल और किनारा। तो इसमें आप देखो समुद्री तरंग की विशेषता कौन सी नहीं है, तो समुद्री गुफा भी बना देती है वो और किनारा भी बना देती है एक टाइप से। हिमनद की निक्षेपण विशेषता, तो हिमनद की निक्षेपण विशेषता क्या है? बाढ़कृत मैदान, पुलिन या हिमोड, तो वो हिमोड बना देती है निक्षेपण के बाद में। पृथ्वी की आकस्मिक गतियों के कारण कौन सी घटना होती है? आकस्मिक गतियों से बाढ़कृत मैदान ये तो ऊपर आके होते हैं, वलन भी ऊपर आके, तो ज्वालामुखी है वो अचानक से होती है। छत्रक शैलें कहाँ पाई जाती है? रेगिस्तान में पाई जाती है। चाप झील कहाँ पाई जाती है? नदी घाटी के अंदर पाई जाती है। वो छोटे छोटे जो गड्ढों में जाकर के पानी इकट्ठा हो जाता है उसको चाप झील कहते हैं। ऐसे ही ये जलप्रपात और ये है। हिमनद क्या होती है? बर्फ़ की नदी को आप हिमनद बोलेंगे। विसर्प क्या होते हैं? जब नदी मतलब एक मोड़दार भाग में जब बहती है तो उसको आप क्या बोलेंगे? विसर्प बोलेंगे। पुलीन बालू का टिब्बा जैसे हो गया, बालू का टिब्बा आपने अभी अभी देखा है, छत्रक शैल टाइप में होता है। और जलप्रपात जब कठोर जगह के ऊपर मतलब जब घाटी के अंदर कठोर जगह से घाटी के अंदर जब नदी गिरती है तो उसको आप बोलते हैं जलप्रपात। भूकंप अचानक होने वाली घटना जो अंदर होती है, और पुलिन में जैसे समुद्री तट के ऊपर निर्माण हो जाता है इसका।
उसके बाद में कुछ छत शैल है वो छत्रक के आकार में होते हैं, बाढ़कृत मैदान बहुत उपजाऊ होते हैं, समुद्री गुफा स्टैक के आकार में भी परिवर्तित हो जाती है। तो इनका तो एक रीजन बताना है, ये तो बड़े क्वेश्चन है। बस आपने देखा आज भूकंप जैसे क्या होता है या पृथ्वी के अंदर इंडोजेनिक और एक्सोजेनिक जो फोर्स होती हैं, अंदर कौन कौन सी चीज़ें घटती है और बाहर कौन कौन सी नदियाँ होगी, समुद्री गुफाएँ वगैरह हो गई या हिमनद हो गई या बाढ़कृत मैदान हो गई या रेगिस्तान जो भी हो गया, हवा, मिट्टी, बालू के टिब्बे, ये सब चीज़ें पृथ्वी के बाहर हमें दिखती है। और जो चीज़ें अचानक से उत्पन्न होती हैं जैसे भूस्खलन हो गया या भूकंप हो गया या ज्वालामुखी हो गया, तो ऐसी क्रियाएं पृथ्वी के अंदर होती हैं तो उनको एंडोजेनिक फोर्स कहते हैं। तो दो फोर्स के बारे में आज हमने पढ़ा और बहुत इंपॉर्टेंट है ये नियाग्रा जलप्रपात जो हमारे उसकी सीमा पे है कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका की, और वेनेजुएला के अंदर ये जो एंजल जलप्रपात है ये सबसे ऊंचा जलप्रपात है, तो इनका नाम आपको याद रखना है। और स्थलमंडलीय प्लेटों के कारण ही पृथ्वी के अंदर गति होती है और पृथ्वी की गति है वो धीरे धीरे इसी गति के बल के कारण ही होती है। तो आज के लिए इतना ही, कल हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेसन, इसलिए इसको बहुत अच्छे से करना है, इसका कुछ भी आपको छोड़ना नहीं, एक वर्ड भी आपको स्किप नहीं करना है अगर आपको किसी भी एग्जाम में सफल होना है। और जब तक आप एन नहीं पढ़ेंगे तो आपको, आपके लिए बहुत मुश्किल है ये, इसलिए आज के लिए इतना ही करेंगे हम। कल नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेसन देखते हैं आगे कौन सा है। और बाय, टेक केयर।